हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही हो। आगे के अपडेट्स के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस, अदर सब्जेक्ट्स के भी टॉपिक्स, जानकारियां आपको मिलती रहें। आज हम लोग थोड़ा एक अलग विषय पे चर्चा करेंगे जो कि सभी एस्पिरेंट्स को समझनी चाहिए या उसका पालन करना चाहिए। ऐसा इसलिए कि कई बार तैयारी के दौरान हम आशा या निराशा के भाव से विभोर हो जाते हैं। कई बार हमारे सामने किंग कर्तव्य विमूढ़म की सिचुएशन होती है। कई बार हमारे <clears throat> समक्ष ऐसे प्रश्न होते हैं जो कि वास्तव में जीवन में कई सारे सफलता, असफलता या विफलता, इन सब से घिरे होने के कारण एक स्वाभाविक आचरण कह सकते हैं जो कि एक एस्पिरेंट के तौर पे हमारे सामने आते हैं। कई बार हमें ताने सुनने पड़ते हैं, दोस्तों के हंसी मजाक या कह सकते हैं कि एक व्यंग के तौर पर भी कई बार हमें उसे झेलना पड़ता है। तो क्या ऐसी परिस्थिति में एक एस्पिरेंट को किस तरह से बिहेव करना चाहिए या तैयारी के दौरान उन किन चीज़ों का पालन करना चाहिए जिससे कि हम लोग अपने तैयारी को सही दिशा दे सकें। काफ़ी सोचने के बाद मुझे लगा कि श्रीमद् भगवत गीता के दर्शन से अगर कुछ सीख सके जो कि मनुष्य के जीवन के हर एक समय के लिए अलग-अलग तरह के व्यवसाय या प्रोफेशन के लिए अलग-अलग तरह की समस्याओं के लिए उसमें कई सारे समाधान छुपे हुए हैं। उन समाधानों का रहस्य अगर हम निकालें तो निश्चित रूप से हम अपनी तैयारी को और अच्छी दिशा में और सही तरीके से कर सकते हैं। प्रश्न यह उठता है कि भगवत गीता या अध्यात्म से हमें सीखने को जो मिलेगा, क्या हम भी उसी सिचुएशन में हैं? क्योंकि अर्जुन तो युद्ध कर रहा था, तो क्या हम भी एक युद्ध के सिचुएशन में हैं? क्या हम में भी वो सारी डायलेमाज हैं जो अर्जुन के समक्ष था? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल। ऐसा इसलिए कि आप देखें तो दिन प्रतिदिन एग्जाम में कंपटीशन का लेवल बढ़ते जा रहा है। अगर प्रीलिम्स में 5 लाख या 6 लाख लोग अपीयर होते हैं तो मात्र 6 से 7 हजार लोग ही मेंस के लिए सिलेक्ट किए जाते हैं और उसमें से 2000 के आसपास लोग इंटरव्यू देते हैं, जो कि फाइनल मेरिट लिस्ट में आते आते 600 से 700 लोग ही बच जाते हैं। तो ये जो 6 लाख से 600 का सफर है, यह क्या किसी युद्ध से कम है क्या? आपको हर स्टेज पर किसी न किसी को पीछे करके ही अपना रास्ता बनाना है। ऐसी परिस्थिति में स्वाभाविक है कि आपके अंदर तनाव भी होगी, क्रोध भी होगा, ईर्ष्या भी होगी, सफलता भी मिलेगी, असफलता भी मिलेगी। तो जाहिर सी बात है आप भी अभी उसी सिचुएशन में हो जिस सिचुएशन में कभी अर्जुन जो था वो महाभारत में कुरुक्षेत्र में था। तो इसलिए गीता के उपदेश जो हैं छात्रों के लिए, छात्र जीवन के लिए और एक एस्पिरेंट के लिए कुछ चुनिंदे श्लोक मैं आपके सामने व्याख्या करूंगा, जिसे अपनाकर जाहिर सी बात है आप सफलता की नए आयाम को प्राप्त कर सकते हैं। आखिर ऐसा क्या है श्रीमद् भगवद गीता में जो छात्रों को अपनाना चाहिए? कुछ ऐसे चुनिंदे श्लोक या चुनिंदे जो उपदेश हैं भगवान श्री कृष्ण के, वो मैं आपके समक्ष एक अभ्यर्थी के तौर पे उसका कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं उसे मैं प्रस्तुत करूंगा। सबसे पहला है जो गीता में स्थिर मन। अब ये स्थिर मन क्या है? भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि जब भी किसी कार्य को करो तो आपका मन हमेशा स्थिर होना चाहिए, क्योंकि सबसे अधिक चंचल अगर कोई है तो वो मन ही है। यह मन ही है जिसमें क्रोध, मोह, लोभ सभी चीज छुपे हुए हैं। यह मन ही है जिसमें आशा, निराशा, फल, प्रतिफल, द्वेष, काम, क्रोध सब छुपे हुए हैं। तो ये सारी चीजों को जब तक आप कंट्रोल नहीं करते हैं तब तक आप सही तरीके से अपने निर्णय को नहीं लेते हैं। जितने भी डायलेमाज आपके जीवन में आते हैं वो आपके अस्थिरता के कारण ही आते हैं। इसके उदाहरण स्वरूप भगवान ने कहा कि मनुष्य को समुद्र की तरह बिहेव करना चाहिए। कैसे? जैसे सागर में कई सारी नदियां मिलने के बावजूद न सागर का जल स्तर बढ़ता है, न घटता है, न उसमें बाढ़ आती है, न उफान आता है। अर्थात आपके जीवन में चाहे हर्ष हो, पीड़ा हो, उल्लास हो, द्वेष हो, क्रोध हो, आशा हो, निराशा हो, लेकिन आपका व्यक्तित्व स्थिर होना चाहिए। किसी भी फल में, किसी भी समय में, कभी भी आपके ऊपर आपका मन की जो व्यथा है वो हावी नहीं होना चाहिए, अन्यथा आप कभी भी अच्छा डिसीजन मेकर या निर्णय लेने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। इसलिए किसी भी काम को करने के लिए स्थिर मन का होना सबसे जरूरी है। एक स्थिर मन वाला अभ्यर्थी ही एकाग्रता के साथ अपनी तैयारी कर सकता है, और जब तक एकाग्रता नहीं आएगी, जब तक आपका कंसंट्रेशन नहीं होगा, आपका फोकस नहीं होगा, तब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। ना आप में विजय का अट्टहास होना चाहिए, ना ही पराजय का शोक होना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि जब तक मन को स्थिर नहीं करोगे तब तक जो है तुम्हें सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए सबसे पहला, सबसे मूक वाक्य जो एक अभ्यर्थी को, एक कैंडिडेट को अपनाना चाहिए वह है अपने मन को स्थिर करना। दूसरा जो गीता का सबसे महत्वपूर्ण उपदेश है वह है निष्काम कर्म। काफी रोचक यह कर्म योग को परिलक्षित करते हुए इसके महत्व को ईश्वर ने बताया है। इसका अभ्यर्थी जीवन में, एस्पिरेंट के जीवन में क्या इसका महत्व है। भगवान यहाँ पे कहते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भू माते संगो अस्त्व कर्मणि। अर्थात कि सिर्फ कर्म करना ही तुम्हारा उद्देश्य है, सिर्फ कर्म करना ही तुम्हारा धर्म है, उसके फल के प्रति आकर्षित होना अथवा कर्म में आसक्ति होना, उसके फल में आसक्ति होना, यह तुम्हारे वश में नहीं है। अब कहेंगे कि एक कैंडिडेट के तौर पर अगर मैं ये सोचूं कि भाई मुझे इंड रिजल्ट क्या मिलेगा ये ना सोचूं तो फिर मैं तैयारी कैसे करूंगा, मुझे इंस्पिरेशन या मोटिवेशन कैसे मिलेगी। यहां पर ईश्वर का जवाब है कि कर्म के प्रति आपका समर्पण होना चाहिए, न कि फल की चाहत के प्रति। अर्थात मुझे सिविल सर्वेंट बनना है, लेकिन अगर जब तक जो आपके एग्जाम के पैरामीटर हैं, चाहे जो भी सब्जेक्ट है या जो भी स्किल्स रिक्वायर्ड है, आंसर राइटिंग हो, एसे राइटिंग हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, इंटरनेशनल रिलेशन हो, इन सब पे जब तक आपकी परिपक्वता नहीं होगी, जब तक आपका दृढ़ निश्चय इसके तैयारी के प्रति नहीं होगा, तब तक आप सिर्फ अपने मन में फल की कामना करते रहेंगे, आपको सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए फल की आसक्ति अर्थात उससे लगाव को छोड़कर अपने कर्म के प्रति ही समर्पण होना, यही एक कर्म योगी का कार्य है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम हमेशा अपने साथ गीता रखते थे। महात्मा गांधी गीता से काफी प्रेरित थे, कई जगहों पर उन्होंने श्रीमद्भगवदगीता का उदाहरण भी दिया है। If better is possible then good is not enough. इसका मतलब यह है कि आपको प्रतिदिन अपने कर्म में सुधार लाते हुए कर्म योगी बनना है। फल जो भी आपको मिलना है वह आपका कर्म ही निर्धारित करेगा। तीसरा जो ईश्वर ने श्रीमद्भगवदगीता के माध्यम से कहा, जो एक एस्पिरेंट के तौर पर आप सभी को समझना चाहिए, जानना चाहिए, वह है कि अपनी स्ट्रेटजी को खुद से ही डेवलप करना। किसी के रास्ते पे चलकर या किसी के कॉपी पेस्ट तरीके को अपनाकर शायद आप सफलता को प्राप्त ना कर सके। यहां पर गीता में कहा गया है, स्वधर्मम निधनम श्रेयः पर धर्मो भयावह। स्वधर्मम निधनम श्रेयः पर धर्मो भयावह, अर्थात कि क्या दूसरे के धर्म को, अर्थात क्या दूसरे के मार्ग को फॉलो करके आप स्वयं सफल हो सकते हैं। सबके सामने चुनौतियां अलग हैं, सबके सामने परिस्थितियां अलग हैं, किसी का बैकग्राउंड अलग है, कोई काफी अच्छे कॉलेजेस से पढ़ के आया हो, टॉप कॉलेजेस से पढ़ के आया हो, कोई हो सकता है पढ़ने में उतना अच्छा नहीं रहा हो, किसी का हो सकता है हैंडराइटिंग अच्छा हो, किसी का मेमोरी अच्छा हो, किसी का प्रेजेंटेशन स्किल अच्छा हो, किसी का एस्से पेपर पे कमांड हो, किसी का डेटा इंटरप्रिटेशन पे कमांड हो, किसी का हिस्ट्री अच्छी हो, किसी की ज्योग्राफी अच्छी हो। सबके सामने चुनौतियां, सबके सामने उनके विशेषताएं, उनकी क्वालिटीज अलग अलग हैं। तो इसलिए कई बार एक एस्पिरेंट के तौर पे बहुत से लोग कॉपी पेस्ट के माध्यम में चले जाते हैं कि ऐसा सजेस्ट किया गया है। ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल नहीं, हाँ कुछ जरूरी किताबें या रिसोर्सेज जो बताए जाते हैं उसे आपको ही पढ़ना है, परंतु आपको क्या स्ट्रेंथ और वीकनेसेज हैं इसकी बेहतर व्याख्या या बेहतर एनालिसिस आप स्वयं कर सकते हैं। अपनी कमियों को आप बेहतर पहचान सकते हैं कि क्या आपके आंसर राइटिंग में कमी है, क्या आपके जो है मेमोरी स्किल में कमी है, क्या आपके ग्रेस्पिंग पावर में कमी है, क्या आपके कंसंट्रेशन पावर में कमी है। इसका मतलब यह हुआ कि आपको अपना मार्ग स्वयं ही बनाना होगा। भेड़ चाल में चलने से सफलता नहीं मिलेगी। किसी अन्य के मार्ग को देखकर उसी पर चल पड़ना यह भी एक तरह की क्या है, मानसिक दासता है, मानसिक गुलामी है। अपनी रास्ता, अपना मार्ग स्वयं बनाना होगा। इसीलिए कहा गया गीता में कि स्वधर्मम निधनम श्रेयः परधर्मो भयावह, अर्थात अपना मार्ग स्वयं बनाएं, अपनी अच्छाइयों और बुराइयों को स्वयं पहचानें और तभी आप जो हैं सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। एक एस्पिरेंट के तौर पे आपको अपना मार्ग या एनालिसिस खुद से ही करना है। आगे कहते हैं कि सर्वश्रेष्ठ कर्मयोग क्या है। जब अर्जुन ने पूछा तो भगवान ने उत्तर दिया, योग कर्म सुकौशलम, अर्थात कि सही तरीके से कर्म करना ही योग है। तो कर्म योग की परिभाषा उन्होंने बताई कि योग कर्म सुकौशलम। गालिब ने कहा, इस तरह जिंदगी जिए जा रहा हूं जैसे कोई गुनाह किए जा रहा हूं। इसलिए सही तरीके से कर्म करने का मतलब है right strategy, right thinking, right guidance, right study material, right time. हर चीज का ध्यान रखते हुए ही वेल प्लान तरीके से अगर तैयारी करेंगे तभी एक कर्मयोगी की तरह आप सफलता को प्राप्त कर सकेंगे।